कि डियरेक्टिव प्रिस्पल आप स्टेट पॉलसी कि हमने आपको पिछली क्लास में बताया था कि जब आजादी के लड़ाई चल रही थी तो भारती राष्ट्री नेताओं द्वारा जो है इस बात की मांग की जा रही थी कि हमें अधिकार चाहिए मगर यह अधिकार कभी द रहा हमें कभी अधिकार नहीं दिये गए यह तो जब संधान को हमने बनाया है सुतन्द भारत के लिए तो वहां पर अपने संधान में हमने अपने देश वासियों को भारत के नागरिकों को भारत में निवास करने वाले व्यक्तियों को अधिकार दिये वह अधिकार की दो क जीवन कि संचालन नहीं कि अधिकार जो वैकित्व के विकास के लिए ब्रहेत। जरूरी माने गए उन अधिकारों को नाम दिया गया संधान के भाग तीन में रख्था गया और इनको जो है इनको जो है जेश्टिश बगाया गया अधिक अर्थात यह वह अधिकार थे जो सरकार इसका वाइलेशन कर ने सकती और सरकार इन अधिकारों का उलंगन करती है तो हम सिद्ध कोड जा सकते हैं हम सिद्ध कोड जा सकते हैं और कोड से हम अपने अधिकारों को वापस ले सकते हैं अगर ये अधिकारों को सरकार हमें नहीं दे रही है या सरकार में इन अधिकारों का उलगन कर रही है तो हम सीधर कोड जाएंगे और कोड दोरा आपने इन अधिकारों की पुनादस्थापना कराएंगे इन अधिकारों को रिश्टोर कराएंगे इन अधिकारों को बहाल करव लिए हमारे लाइप के लिए हमारे ओवर और आए डिभी विल्बाइब लिए इसने है बहुत जरूर्वी है इसले पुर्व भूहत अधिकार कहा गया कि अग soul का उलदमन होता है तो कोड हम जा सकते हैं को कोड जाने की पुरी जहें अन्मत दी गई है हमाई समधान होई अनुछेद 32 के ताहिद आइके 32 हमको इस बात की अधिकार देता है हमको इस बात लिए है इन अधिकारों को मरा गया है इन अधिकारों को इसको चीषी कहा गया है one योग्य मनाएगिया है हम कोड़ जाकर अपने अधिकार को चीड कराएगि अधिकारों की दूसी प्रक्तिती पूरा कि जो आदर स्वादी अधिकार सहय कि अधिकार को अधिकार के अलावा अपने दैना चाहिए यह भी देना चाहिए वहां पर एक सर्व थी कि सरकार अपने च्षमताओं को ध्यान में रख देगी कि अगर सरकार का तक छमता है तो देगी सरकार क अधिकारी को एक्षिव कहा गया अधिकार कि दूसरी कटिगरी थी जिस नोंग इपनल आपड़न, यह दिक्षिध कर देगरी थी इन इनको शंधा कि अगर ये अधिकार सरकार हमें नहीं देती है अगर ये अधिकार सरकार हमको नहीं देती है तो हम कोड नहीं आ सकते हैं कि अधिकार सरकार हमें नहीं देती है तो हम कोड जाएं तो यह अधिकार सरकार की इच्छा भी छोड़े गए तो यह है जैसे इसे आपका उता जाएगा जैसे से आप विक्सित होते जाएगे आपकी चंपड़ते जाएगे आपके खजाने पैसा आप जाएगा उस अनसार भी आप जो है जो जो समझिएगा देजिएगा तो इन अधिकारों को अन्यवार बनाया गया सरकार को सरकार अभी देने ही तो इन अधिकारों को जिसे समाननागिदिक सहिता सामान नाजात सेता है कि हार एकि वाइप एक किनिए नहीं नहीं एक मुसलमान जो है जा फ्रेक्षक कर सकता है चार वोइब हासाकर for a time कि एक यूदु एक टीने पर एड़ायो धो लैक्ता टलाग दे यह का मर जाए वह बीना ह मैइप को हो जाए तब दूसर साथी करेगा अगर दूसर साथी कर ली एक हुट हुए और तलाक नहीं हुआ है तो उस पर करवाई की जा सकती है अगर बाइक जह कोड जाती है सिकायत करती मुकदमा दाय करती है तो यह कानून के आगे हर को समान को फिर कहा हुगा से सब्सक्राइब कर दो ले मामले हैं उतरा धिकार के मामले हैं गौद लेने के मामले हैं अलग अलग ध संधान सरकार को छूड़ देता है कि प्रसतियां देखो जैसे से आपके नागरिक समझदार होते जाए उनमें अवेड़नस बढ़ते जाएगी उनमें जागताते जाएगी वसे आप रुटू साब से दीजेगा तो कोई नागरिक जाकर कोड जाक यह नहीं कह सकता कि डैक्टि सिविल कोड समान नागित संचता यह बात करता है तो वह दिया जाए दिया जाए नहीं कह सकता तो कि अगर सबकार हम को दी दे रही है तो यह नौन जेश्टिश हावाल है हम को नहीं जा सकते हैं कि यहां तक बास वहाँ है कि लिग और हो सकता आज इनके पास सब्सक्राइब कर देखेगी देश की प्रस्तिया देश का महल देखेगी उसके बाद वह उच्छी संजेगी तो देगी नहीं संजेगी तो नहीं देगी और हम इसके लिए कोट नहीं जा सकते हैं तो दूसरी प्रकार का दिखा लिए इसी के बारे में आज बताना है तो यहां कि देखेगी जो आपके अनुच्छे जाते हैं इसके बाद फिर जो अनुच्छे कम जाते हैं वहां पर कंस्प्र जाना पूछे जाती हैं और यहां तक आपके पूछे जाएगी आपसे अनुच्छेद आज किसी खुब पूछे जाते हैं तो नोट लिखास हो कीजिए अग्याएग्याटिव प्रिस्पल्स को संधान के भाग चार में रखा गया है डाक्टिव प्रिस्पल्स और किसमें आपको हिंदी में लिखाएं कि इंग्लिस में लिखाएं आप किसमें सही मसूश करेंगे दोनों सह जाएं ठीक हम दोनों बोलेगे आप जैसा समझें के कर लिए आखें डाक्टिव प्रिस्पल्स और एनुमरेटेड़ डीपीस पीज आपकोर आप फॉर और इंडियन कोंस्टिटुशन डाक्टिव प्रिस्पल्स और प्रिस्पल्स समिधान के भाग चार में वाड एनुमेरेटेट ने स्वाच पार रहा हैं लेकर दिखाएं डाक्रिप्रिस्पल्स और स्टेट पॉल्सीज आर एनुमेरेटेटेड इन पार्ट फोर और इंडियन कॉंस्टिटिटूशन संधान के भाग चार में वर्नित हैं इन है आयलेंड का संधान 1937 से लिया गया है यह जो है आयलेंड ओस क sido आयलेंड के संधान से लिये गया है आयॉट यह जो त्यूज का संधान था से लिया गया थे डाक्रिप्रॉस्टिट‍व प्रिखेंट पाव स्टेट पावशी डिज आरंब बारोड और फ्रों आयरेसं कंटीटूटूट्यूशन इस आरफ बारोड फ्रों आयरेसं अन्यृस्टूटूटूटूटूटूटूशन तो मिनंटी सब्सु आलेड़ के शंद्धान के द्वारा लिए गए हैं देखिए इस बाद को लोग धान दीजिएगा मिटार देना सुझ अगर आप सो पूछा जाए कि जान सो पूछा जाता है कि सम्धान की आत्मा सम्धान की आत्मा आत्मा मिस फोल एस ओ यू एल सूल समधान की आत्मा किसे कहते हैं बताएए बिलकुल नहीं गलत आप किसे बताएंगे संधान की आत्मा सम्धान की प्रस्तावन कहते हैं प्रेंबल ऑफ दाकी अस्टीिटोण इच आउसो कॉल्ड, यह सोल औप Casey. स्ट्रीटिटिशन सम्धान की आत्मा सम्धान की प्रस्तावना है उसका प्रियम्बल है जिसको उद्धिस का भी कहते है जिसको आमुख भी कहते है यूष रियो प्रेयंबल वो를 था마ने और पूरु संध्धान आपकला है परियंबल परे विण संध्धान का सार को सरई लियो प्रोस ही एस आपक अप्रियंबल जिस प्रकार से एक-7 और बॉस्थ रिजा निचोर कहना गीता है तो गीता में पूरे समधान को पढ़े गेंगे वह आप सब्धान की प्रस्तावना पर लिए इसे पुरा समधान की आत्मा आत्मा आजाती है आज आत्मा क्या है पर समधान की प्रस्ताूल के प्रस्तावन इस वह कुथ थिर्डशिका को वांकि आत्मा क्या है इसे वह द으면 कर सो रहत नाम मतंद मांत अगल को में अगल को कि डॉक्टर अमिज्कर कंसार आत्मा क्या है डॉक्टर अमिज्कर ने किसको समधान की आत्मा कहा तो अब बताई यह नहीं पता डॉक्टर अमिद्कण में हमारे आपके थाइटिटी डू को संधान क्या आत्मा कहा है डॉक्टर अमिद्कर ने कहा है कि अनुछेट बत्तिस जिसके दरगत कहा गया है राइट रॉकव कॉन्स्टिटूसर्ण रेमेडी स्मयधानिक उपचारों का दिकारा स्वमिधानिक उप्चार का दिकार जो सम्धान की आत्मा और दिल है दिर्दा है अब यह प्रस्तावन हो जाएगा लेकर अगर आपको यह पुछ लिया जाए कि डॉक्टर अंबेदकर के नसार डॉक्टर अंबेदकर के नसार समधान का हिर्दय और आत्मा क्या है तो आफ आट जाएगा जिसको है जो है समधानिक अप्चार का दिकार जैंवाइव फंडव अधिकारों का दिल किसे कहा है दा हाट और फंडवाटर राइट सुप्रिम कोर्ट ने मूर अधिकारों का फंडवाटर राइट्स का मूल अधिकारों का फंडवाटर राइट्स का मूल अधिकारों का फंडवाटर राइट्स का मूल अधिकारों का हिर्दय हिर्दय कि यह कहा है आइड के ट्वंटी वन को जो हमको देता है जीने का अधिकार जीवन का अधिकार अधिक अधिकर जीने का अधिकर की सब्सक्राइब अधिकर किया है इनको एक जगे बॉक्स बनाके लिए और याद रखिए यह प्रसेट जाने खास तो समधान की आत्ला क्या है किया ओर डॉक्तर अमीर को सार संधान की आतना किसे कहा जाता है अगर मुंझे आग आपको बताना जारा है उस पर ध्द्र करता है ये व्धियों की अ ये टिने बात कर रहा है अ ये यह व्धिक बात कर रहा है यह नाजब कि बन कि बात कर रहा है दो यकों इंडे को दियुक्ति को धी एły है नागर को धी आ यह इंडिविजूल बात कर रहा सार्स सौर्ट सновक है यह इंडिञी हो दी गी जूवप लिस्टिक है तीमिटर्फ पंटमेंट्राइट साथ इन्डिवीडियु रिस्टिक है फंडव जाक रहा है वो गथ्टी को देता है नागरिप को देता है वहें डीपैस ने सब्सक्राइब को दे रहा है समुदाय को दे रहा है समाज को दे रहा है दोनों मंतर है एक तरफ वक्ति है एक तरफ समाज है के भी अधिकार होते हैं उस समाज के भी अधिकार होते हैं और आपके होती है तो मतीक गदी को नीचे रखा जाता है पूर समाज के अधिकार वे अधिकार गुंप्र रखा जाता है मेरा एस की सो'tब खेसे हुआ अधिकार किसी व्यक्ति को नहीं दे रहे हैं डिपी जो है अधिकार समाज को दे रहे हैं समूदाव को दे रहे हैं कि यहां कुसे समझे से समू से समुदाय से समाज से तो जहां इंडी विडियो निस्टिक है वहीं डीपी एस्पी ऑफ इस्टेट पॉलिसी डाट्रिप्रिस्पल आप इस्टेट पॉलिसी यह क्या है सुषाई टेरियन है तो अब देखिए संत्रों मिन गया यहां से हम व्यक्ति वनिकार दे रहें तो फंटाव टराइस डिपीस्टी दोनों मिलकर एक दुसे की कमिल पूरा कर रहे हैं ठिक यह इस व्यक्ति को यह नगरिक अधिकार दे रहा है यह लाविकों को नागरिकों समझ समाज को समुझ की अधिकार को रहे हैं तो दोनों मिलकर क्या करते हैं एक जिसकी क्रमी को पूरा कर रहे हैं तेक हमारे जूरिस्ट हुए है याई विद मूए साथ अमेर्की रहे हैं और चली अस्टिक नाप सना संधान के अंताकरण का नियमार करते हैं दा कॉंसर्स ओफ इंडियन कॉंस्टिटूशन बोथ कम्बाइन टोगेदर को फॉर्म दा कॉंस्टिटूशन ओफ दा कॉंसर्स और इंडियन कॉंस्टिटूशन यहां तक बात संधाने जिए को सब्सक्राइब कर दोनों मिलकर फंटमेंटर राइस और डाट्री प्रिश्टिक विश्टिक वूल अधिकार और राज के नीदी निदेसक सुद्धान य झाला का नक्ताकरान क्या है डाट्रिफ प्रिस्ट्र सफ फंट अमटाविश दुनों मिलेगे तो भालजरत यांता कि परस्तावना क्या है सुली डॉक्तन नुसरा भारती संद्हान की आत्मा क्या है कि अग्व क्यों समधानित उप्शारों का दिकार राइट यो कोंस्टिटुटूसर रेमिडी बहार देविए प्रफ फूर्ड तेक को सरुदा लिए रहा है लेकिए लिए लिखाल रहा है विकाद नाउट रिखादे है मूल अधिकार का सुरूब तिक है व्यक्तिक है व्यक्तिक क्यों लिखेंगे देखिए तो अधिकार का सरूफ व्यक्तिक है अरथात अरथात यह अधिकार याधिकार अधिकार किसी व्यक्ति व्यक्तिक को उपलब्ध होते हैं, अर्थात, ये अधिकार किसी व्यक्ति विशेश या नागरिक को उपलब्ध होते हैं, अर्थात, ये अधिकार किसी व्यक्ति विशेश या नागरिक को उपलब्ध होते हैं, वही वही नीति निदेशक सिध्धान्त, अपने सरूप में वही नीति निदेशक सिध्धान्त, अपने स्वरूप में सामुहिक, या समस्टि मूलक हैं, सामुहिक या समश्टी मूलक हैं लिके दिखाए क्या सामुहिक या समश्टी मूलक हैं लिके दिखाए आपको बता दिया गरिया संद्ध तर्थ अंग्रेजिम कहेंगे कॉलक्टिब कॉलक्टिब या सोसाइटेरियन सोसाइटेरियन वही डिप्यस्टी अपने सुरुप में सामुहिक या समश्टी मूलक समश्टी समश्टी मूलक कॉलक्टिब या सोसाइटेरियन समस्टी बूलग हैं और थात ये अधिकार किसी व्यक्ति विसेश को प्लब दना होकर, और थात ये अधिकार किसी व्यक्ति विसेश पर केंदरित ना होकर, और थात ये अधिकार किसी व्यक्ति विसेश पर केंदरित ना होकर, पूरे समाज को, पूरे समाज को लच्छ करते हैं। यही कारण है कि आश्टिन महोदय ने, यही कारण है कि आश्टिन महोदय ने, यही कारण है कि आश्टिन महोदय ने, मूल अधिकार, मूल अधिकार और नी, मूल अधिकार और राज के नीती निदेसक सिधानतों को, सम्लित रूप से, रूप से, भारती सम्धान का, अन्ताकर्ण की अंग्रेजी में रखिए, कि आश्टिन में रूप से, रूप से, रूप से, रूप से, रूप से, मूल अधिकार और नीती निदेसक सिधानतों को, सम्लित रूप से, भारती सम्धान का, अन्ताकर्ण कहा है, मूल अधिकार और नीती निदेसक सिधानतों को, सम्लित रूप से, मने दोनों को मिला कर, भारती सम्धान का, अन्ताकर्ण कहा है, कि अज़िए दिविजन तो बहुत जान कीजिए दिविजन नहीं होगा दिक्कत आएगे कि अज़िए अज़िए पराचेज की जो दिखिए सुवधा की दरश्टी से मीटी में दिशक सिधानतों को क्या हिंदेम दिक्कत हो तो दिखा थो रही क्या दिखे लोग्रा शुग्धा की दरश्टी से सुध्धा की दर्ष्टी से सुध्धा की दर्ष्टी से नीती निदेसक सिधानतों को तीन स्रेडियों में बाटा जा सकता है नीती निदेसक सिधानतों को तीन स्रेडियों में बाटा जा सकता है उत्तिनी सणिक क्या है? समाजवादी, नंबर वन समाजवादी, दूसरा है गांधिवादी, दूसरा है गांधिवादी, और तीसरा है उदार बौधिक्तावादी, लिबरल इंटिलेक्ट्टुल, उदार बौधिक्तावादी, समाजवादी, पहला गांधिवादी, दूसरा और तीसरा उदार बौधिक्तावादी, लिबरल इंटिलेक्ट्टुल, सोसेलिष्ट, गांधियन, एन लिबरल इंटलेक्ट्ट्ट्ट्ट उदार बदक्तावादी अब देखिए नीचे दिखिए, नीटी निदेसक सिधानतों का उद्धिस, एक लोग कल्याल कारी राज, एक लोग कल्याल कारी राज, एक लोग कल्याल कारी राज, और समाजवादी, और समाजवादी राज की स्थापना करना है और समाजवादी राज की स्थापना करना है भारती समधान में कल्यान कारी राज की स्थापना का आदर्स भारती समधान में कल्यान कारी राज की स्थापना का आदर्स कल्यानकारी राज की स्थापना का आदर्स सम्विधान की प्रस्तावना और नीत और नीती मिसक्स धानतों में पाई जाती है देखिए यह आप से प्रों पूछा जाता है एक्जाम में भारत के संधान में पर कल्यानकारी राज की अउधाना पाई जाती है भारती संधान में कहां पर एक कल्यानकारी राज का आदर्स देखा जा सकता है तो आपका आशर क्या होगा डारेक्टिव प्रिंस्पल औफ इस्टेट पॉल्सी राज के नीतिनिसक सिधान्थ आपका अशर यह होगा अगर आप प्रस्तावना दिया है तो भी आपका अशर यह होगा एकर अगर आशर कूड में आया है कि प्रस्तावना भी है अपर यह को अशर को और यह भी है वह आशर है एवी आए और दोके तो आपको से हो जाएगा लेकर अगर आपकोड़्र ने हुआ है सिर्फ एक्यू अँचह यह है वहां प्रस्तावना भी है वहां पर ड्र सट्रीजिक किला है राज के नीधिन सक्टातों भी है आप तो आप तरस्ताऊने को नहीं चुनऊगे आप डैक्टर प्रस्पट को होगे है अजिए कि अब डैन्रट प्रस्पट इस्ट रॉप इस्टेट पॉसिए क्या है अब अब उनकी बात की जाते हैं जो आड़ किन वाइस बात की जाएगी ठीक है कि स्वविधान में लिखिए समधान में कि स्वविधान कि समधान में नीटी निदेशक्तत्य उच्छेद अनुच्छेद अनुच्छे च्छत्यस से इक्यावन के बीच दिये गए हैं च्छत्यस से इक्यावन में दिये गए हैं आड़ के थर्टी सिक्ष तूप्टी वन यह जो आड़ के थर्टी सिक्ष तूप्टी वन है इन्हों में नीटी निदेशक्तत्यों के बारे में बताय गया है आप समझते जाएंगे और हर आड़के लिखते जाएंगे अब अराब समझ देजी ना फिर लिखाएंगे देखिए जो आड़के 36 है यह क्या है इसका कुछ महतल नहीं है यहां पूछा बने जाता है आड़के 36 बताता है कि राज यह क्या होगा सुट्धानत हैं कि यह किसको य Samuel On stability सरकार क kimchi कियेगे वहीं है कि राज जो है आप जो है अपने नागर continu को यह समान दीजिए आप अपने नागरिक सब्सक्राय का वहवार कीजिए के निरीं इन किसको network करते गिसको समधूंत कर रहे है जो तो ही हमार्ट को करेगा है यह हम आपने नागरों को साथ यह नहीं करेगा राजवक्तियु अईसान हैं जो अधिकार है यह राज पर सीमाय-आरफिक करते हैं और आच के मनमानेपन पर राज क defensive पर यह आंकुष लगाते हैं कि राज भारत में राजचित में निवास करने वाले किसी भी व्यक्ति के साथ कानून के सामने सवामता और कानून के समास वच्छण से वन्चित नहीं करेगा राज किसी के विसाथ जाति के अधार पर धर्म के अधार पर लिंग के अधार पर भेदभाव नहीं करेगा राज चुवाच्छूत का आच्रण नहीं करेगा राज किसी को उपाधियां नहीं देगा राज सरकारी नौपरी में किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म जाति लिंग ज हम कुछ लगाते हैं कि फंटम राट जहां को राज के व्रत अप्लब हैं तो फंटम राइट हम बताए गया था अनुछेद बारा में आट के बारां बताए गया था कि जो है राज क्या है ठीक अप नीची निशक सिधान यह भी राज को अड्रस कर रहे है केटी साथ की अनुसार क्यों नीची निशक अएक ऐसा चेक है यह जिसे राज अपनी सुब्धा अनुसार और इसे अजसे बैंक यसे बैंक अपनी सुम्धा अनुसार अदा करेगा कि यहां तक बाद अब देखिए आप प्रवर्टनी है आवाद योग है बैंग अपनी सुद्धा सर्दा करेगा इस चक को जसके पास पैसा होगा कि hra लागर यहां तो इसलिए गार्टनी निंशक इसक चाहिए यह सरकार क्लिए एक तरिक से टूसरर रखमन्डेशन हैं कि सबकार्थने संवृधानिक संस्तुतियां है राज को स्रामधानिक रूप से कुछ ऐसे रिक्वर्टेशन कुछ ऐसे सिफार से की गई है जिन्हें राज को मानना चाहिए अच्छे सासन के लिए देश के शासन के लिए ये सिद्धात मुलभूत है वह कानून बॉर्प समय सभान तो को सरकार लागु करे तो यह अठीव बस समय समय आती है क्लाइं निटी निशिद्धान तो गई प्रकटी है वो सभाष को रूप में यह राज के लिए समभाष को सभाष से परन्तु यह परन्तु यह विधाई का गार्पालका पर कोई प्रतिबंद को निर्बंधन नहीं सहालते जैसे कि जो है आपके ओधिकार लगाते से मॉलीक अधिकार जो है राजपर प्रतिबंद लगाते हैं एक लिक एक यह अरय, रजय dł zarik करे के जाज hasn for कोई रिष्टिक्स नहीं लगाए गया है तो उसकी प्रक्रतिक्या है क्योंकि यह नियालिक द्वार लागू नहीं सकते हैं और थाथ इनका सब्सक्राइब लुख का है कि आपने मीज़े दी है ऑफ पहर बादेकारी नहीं मैं चाहूंगा तो मानूगा तो नहीं 강ly तो लिए इसका जो करेक्टर है इसका जो शरूप है वह स्वाम धानिक सफर्सूं की तरह है इस विए जिसको मानना मनना सरकार गूपर है वह समझवारी जिसे कहता है समय नागरिक सहिता यह तो क्या एक लागू करो यह क्या है एक वाप्रीट तूसर रिकमेंडेशन है किसर सहब अर्ची समझगी तो कौम्मां स्वील कोल लागी करोगी जन्यूंप neighborhood शीनिवार्णा नक्रता मौन करेंगी उच में समझेगी आईसा महल स्मझति और वाल यह रविक इक यह तो आगे लुकिये को अ बार्च्रि प्रिस्पर का सरूप नीती निदेसक सिधानतों का सुरूप सम्विधानिक सिफार्सों की भाती है और यह परन्तु यह है परन्त यह है कारपाल का या विधाय का पर कोई निर्बंधन नहीं आरोपित करती परन्तु यह कारपाल का या विधाय का पर कोई निर्बंधन नहीं आरोपित करती हैं यह सब आप से निर्बंधन वाने रिष्टिक्शंस ब्रेकर रिष्टिक्शंस कोई निर्बंधन नहीं आरोपित करती आई तक मने आपको जित्ती बाते बताई हैं यह सारी बातें आप से जाम पूची गई है देखिए उन पुछा गया है कि डैक्रेट्री प्रफल आप स्टेट वासिज है वाद योग है कि आवाद योग है यह आप्रवर्तनी है ठिक यूँ पुछा गया है कि देश के साफन के लिए मूलभूत है और कानुन मौत समय इन सभानतों को लागू किया जाना चाहिए अनुछीर में दिया गया है अनुछीर सेंध इसम्हें दिया गया है ठिक दिख जूपुछा गया है की कि युद्धने कहा था निदेसक्सिधानत एक ऐसा चेक है जिसे राज अपनी सिभ्धयक्र सर अधा करेगा कि यह क justement केटी श्हका है मिभ्या अलिक है कि यहान् does Records पॉझिजु घडारा एंबंधा लगाता है ये स्टेटमेंट कर्यू है कि फालस से फाल से कि निरबंधा नहीं रहा कि दूसरा डाकट्रि फ्रस्पार्टर से पॉसर कि विध्धाइका पर निरबंधा लगाता है सब्सक्राइब कर दोनों फॉल सब्सक्राइब को जितनी बाते भी हैं जिस सारी चीजे एक्जाम में पूछी गई हैं और यह सारे अप्रोस ने कहां साया है कि अप्रोस निकले हैं कि यह अप्रवर्टनी है अपने सब्सक्राइब करेगा इससी बात निकल क्या आती है यह समधानिक सफार से हैं इसी बात निकल क्या आती है कि यह दो कारपाल का ना ना पाल का पर कोई निरबंधन लगाता है ठीक कि तना बज़ गया है कि यह तो सब्सक्राइब को आपको शुक्राइब करें आपको शुक्राइब करें पर्षा अब अगल वारी बात संभारी है अब देखिए आजके थाट शुक्राइब अपकि थाटी एड़ थाटी एड अजय दो क्रॉज है एक नोट रॉजबन और एक है क्लॉज़ टू प्लॉज़ वन क्या कहता है करेंगे एक ऐसा सोसल और एक इसी समाजिक ववस्था बनाएंगे जो समाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय पर आधारित को जिसके द्वारा जो लोगों के कल्यार को बढ़ावा दे यहां यह कहा गया है कि हमको एक कैसी समाजिक ववस्था चाहिए एक ऐसी समाजिक ववस्था चाहिए पर समझिए जो न्याय पर अधारित होगी हमको न्याय पर अधारित समाजिक ववस्था चाहिए यह न्याय कैसा होगा समाजिक न्याय होगा यह न्याय आर्थिक होगा यह न्याय राजनीतिक होगा समाजिक आर्थिक राजनातिक नयाय को अधरित समाजिक वर्षा हम को चाहिए इससे क्या होगा इससे होगा लोगों का कल्यार लोगों के कल्यार को बाहुआ देने के लिए हम ऐसी समाजिक वर्षा को समश्शित करेंगे जो नयाय को अधरित होगी यह नयाय समाजिक आर्थिक कि आमेंदी जो मध् है manner कर रहें कि अब समाजिक आर्थिक राजनाती गोड़ा करेंगे जू Lindsay और लोक कल्निया देगी को बढ़ावाद ही अगर यहां कुछा जाए कि कल्यान काली राज की स्थापना का आदर से कहां पाया जाता है तो नीटी निसक्त सिध्धानतों में और नीटी निसक्त सिध्धानतों में खास तोड़ से कहां पाया जाता है आड़किल इतना पर्यार्प्स है करेता है कर लाकशी राज की इस्थाफना का कहां कि आधर से कहां पाया जाता है डाइक्ट्री ट्सक्राफल पॉस्पिर जाता है मीद इसक सिधान्तों के चैप्टर में पाजाता है जो समधाना का भाग चार है और नियुक्त सिधान्तों में कहां पर पाई जाता है यहां अर्थिक आधारित होगी कि समधार्थिक नियाय कि राजमिक ब्लाओं का तो आपको चीजे आसानी से क्यांच हो जाएंगी कैप्चर हो जाएगी आपने चार्ट बना लिया लिए इसको अब पढ़ेंगे तो आपका पढ़ाए आसाम जाती है टीचर के भूंका होती है कि चीजों को सब्सक्राइब उनको खूल देता है एक्प्लेंट कर देता है इसके वाद आपका पढ़ना आसाम हो जाता है डारेक्टिव प्रस्पल और स्टेट पॉल्सी राज के नीची निजेसक सिधान यह राज के नीची निजेसक सिधान था प्रस्टाइब अधर करा अधर का अधर नीच सित आफ़ेंगे ऐसाट कर दो कर दो लिए लोग कल्यार को बढ़ा हवा देने के लिए लोग कल्यार को बढ़ा हवा देने के लिए लोग कल्यार को बढ़ावा देने के लिए ऐसी समाजिक विवफ्था को सुनिश्चित किया जाए जो समाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय पर अधरित हो जो समाजिक आर्थिक और राजनीतिक न्याय पर अधरित हो लोग कल्यार को बढ़ावा देने के लिए ऐसी समाजिक विवफ्था को सुनिश्चित किया जाए जो समाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय पर अधरित हो समाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय कैसा होगा समाजिक आर्थिक राजनीतिक इससे लोग कल्यार को बढ़ाव मिलेगा लोगों के कल्यार को वेलफेर आप पीपल और प्रमूत वेलफेर लोग पीपल वेलाव और तो सुछ अचल अचल आप पर मिलेटर भीजिक आप अचल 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 अब इसका क्रॉश्टू क्या कहता है क्रॉश्टू क्या बताता है कि जो समाज में जो यह अंतर है आय का अंतर प्रतिष्ठा का अंतर सुधाओं का अंतर आउसर का अंतर यह जो इनकी असमानताएं हैं इनको म्यूंतम करेंगे जो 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 आ गया था तो ट्यू फॉर्ट आमेंड मेंट अ अधिस अध्यू जो है शावाल इसने सम्धान संसुधन गज़ाज ओड़ा गया था एच अध्यू जो शुदन फॉर्ट फॉर्ट आमेंड मेंड नाइंटीन तीएट अधि अधिस में जो फॉर्ट फॉर्ट जो ला गया है यह चावाल सम्धान संसुधन उन्ने सु अठाशर के दॉड़ा गया यह कहता है कि आए आए प्रतिष्ठा लिखे आए आए प्रतिष्ठा कॉमा प्रतिष्ठा कॉमा सुभधा धां कॉमा सुभधा और अवसरो और अवसरो की असमानता को और अवसरो आए यह बताता है यह बताता है कि जो असमानता है समाजी व्याप्त हैं जो इनकल्टीज हैं जो असमानता हैं कि यह असमानता है आए की यह असमानता है प्रतिष्ठा की किसी पास बहुत ज्यादा आए है किसी की प्रतिष्ठा बहुत कम है कि कि किसी के पास बहुत ज्यादा सुब्धाएं हैं कि किसी पास सुब्धाएं है नहीं कोई साधन संपन है को साधन लिपन है और अवसर है किनिक पास बहुत ज्यादा अपॉस्यूनिटीज है किनिक पास नहीं है तो यह आए प्रतिष्ठा सुब्धाओं यह असमानता हैं इनको हम क्या करेंगे इनको हम जो है न्यूनतम करेंगे न्यूनतम करेंगे कि यह राज यह सुश्चित करेंगा राज को निर्दस दिया गया है कि आप अपने नागरिकों के मद्ध हैं आप एक छेतर से दूसरे छेतर के मद्ध देखिए आप जब से उधारी काड़ सुरू हुआ है कुछ छेत्रों में बहुजादा उनकी हुई है जिसे बंगलोर है सब आइटी जो अधरी चले गए बंगलोर में हजराबाद में तो कुछ एडिया में इसकी तरक्की नहीं हो रही है तो यह छेत्रों में यह अंतर है आईटी प्रतिष्ठा की सुधाओं की जगों में छेत्रों मंतर है कि बिहार पिछल गया बहुत ज्यादा पिछला हुआ ह आईटी प्रतिष्ठा की सुधाओं की जो यह असमानता हैं इनको कम करने का प्रयास करे राज यह राज को निर्देश दिया गया है इस प्रकार से एकॉनमी का संचलन कीजिए यह हर छेत्र का संब्रूप विकास हो उत्तर प्रदेश कभी हो बिहर कभी हो यह नहों कि जो बंगलोर मुंबई एमदाबाद पूना यह खुब तरकी कर जाए भागर को पटना और दूसर पिछल जाए ऐसा नहीं होना चाहिए त हम जो है मून पम करें यह राज को निर्दस लिए गया है आर्के 32 लॉट तू में आर्के 38 लॉट लॉट यह लिख लिया हूं वो लिखा दिया है यह राज उद्धिर है आर्क प्रतिष्टा सुब्धा और उस्रों की अफमानताओं को कम करने का प्रयास करेगा यह लिखा दिया है मिटार दिसको अब नोट रुकलिए ऐसे नोट करके एं ओटी इन नोट आर्क तर्टी एट का संबन विस्यस रूप से विस्यस रूप से कल्याल कारी राज की स्थापना से है अब आता है आर्क टी नाइन देखिए एकसिस समझे पहले अग्याव आर्के 39 में six close है आर्के 39 close A, 39 close B, 39 close C, इस्तिकार से CDEF 6, 123456, अनुच्यत 49 में 6 खंड हैं। इसम अनुच्यत 49 कहीं भाग हैं? यह कोई अलग आटकिन नहीं है, आटिले की है थर्टी नाइन उस थर्टीनाइन के तहरे ए बी सी डी एफ 6 खंड है तो थर्टीनाइन का ए ये कहता है कि सभी नागर्कों को आजीवका के पर्याप्त साधन उप्लब्धों राज ये सुनुश्चित करेगा राज को ये निरदेश दिया जिया है कि सभी नागर्कों को अधिकार है आजीवका के सम्चित साधनों का ठीक तो थर्टीनाइन ये ये कहता है सभी नागिरकों को आजीब के परहापतर्साधनों का अधिकार होगा आजीब करती है इतने आपके पास रोजगार रोजगार होता हೆ हमको मेरी क्सवाए किन काम मिलता है हम बेर्ड हैं बेटीस है हमको टीचर की जॉब मिल गई हम इंजीनियर है हमको इंशनी की जॉब मिल गई हम पिश enjo है हमको डिपरोफेय जॉब मिल गई हमापा जो भी towardsिकेशन है उसक्रिकली जोब मिलती है तीजी है रोजगार आजीवका के समद्ध हमारे क्वालिफिकेशन से नहीं होता है हम कितने पर लिखे हों लेकर हमको कम सब्सक्राइब इतनी जॉब इतना काम मिले जो हमाई भूझ जोड़ते पूरी कर सके तो होता है आजीवका की मेरा जीवन निर्वा हो सके है योँनियो रोटी कापड़ा है तक माहि कवाई होनी होने चाहिए दुर्कण रोजगार क बास नहीं कहीए यहां बात किसी की घई है यहां बात कहें गए पर्याप्त लिखी जीवका का अधिकार सुनिए अभी रोट ना किजिएगा पर्यात आजिवका का अधिकार तो राज को निर्दिस दिया गिया है कि सभी नाजिकों को पर्यात आजिवका का अधिकार सुनुश्चित करे ठीक फिर देखो 39B में क्या कहा गिया है mahiirie में यह कहागिया है अभी में आ छे सब्लेख के निये कहा गिया है कि जो भुतिक संसाधन हैं कि यह से जमीन है कि यह से जंगल है जो गले डिए शेक कारखाने हैं डिनक क्यांने हैं डिस्क्राइं गईक्क्ति संसाधन का ने वित रहो जो नहों कि चेंद लोगों के पास में जो है सारी जमीन आ गई एक जमीदार है जमीदार के पास विहां सब्सक्राइब करता है उसकी जमीन पर कास्टकार काम करता है उनकी मिद्फ पर उनसे ज theor क्या वसुलता है लगाना मेंध में उनकर रहा है कास्टकार करता है कुछ भी करता है वो को को कर रहा है यह नहीं कर रहा है लेकिन संपत्ति का मालिक वह बातिक संपत्ती हैं जो मैटेरल डिस्व तरय है जुब उसको देदी जाए जमीदार को सीमित भूमिद दीया बाकी भूमिदी just पास कांपनी यह सरकारी के बना दिया गया उसको कुछ पैसे दिये गया तो बहुतिक साधन है इनका नयाय चित्वत्राण तो शाटेयांगी क्या कहता है भौतिक संसाधनों का न्याय उचित मनें उचित वित्तरारण उनको बाठना है थटना सी क्या कहता है यह कहता है जो उत्पादन के साधन है जो धन है वो चन्ध हाथों में संकेंद्रित ना हो जाए कि क्या होता है यह कि है कि देश का जो यहarbeit अशन ट्न सृषर्ण संपल शन साधन के पास यह कि यह ज़न का अस्मान वित्रांग है देश के 20% लोगों पास देश का 20% धनीन होना चाहिए यह कि देश के 20% गपास देश की कुल संपत्ति का 80% है और देश के द्धन संकेंद्रित हो जाए और देश की बड़ी आवादित धन भीन हो जाए ऐसा नहीं होना चाहिए कि तो 39C कहता है कि उत्पादन के साधन कि और धन कि संकेंद्रन का संकेंद्रन का निसेद कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस आज नहीं तो बताएंगे आगे नहीं बताएंगे ठीक है पर समझ दिए इतनी आई कि नहीं आई कि वा क्या यह जो 39C है इन्हें को लागू करने के लिए बाद में हम देखते हैं सुतन्द भारत में भूम सुधार कारकम चलाए गए जम्यदारी वूलन अध्मयों आया जम्यदारी लूंड़न अध्मयों आया ठीक और जो है कई निजी कंपनियों का राष्ट्री करन किया गया जैसे बैंक निजी थे उनका राष्ट्री करन किया गया कोई शिप कार्पोरेशन कंपनी है निजी हाथ में किसी उद्धोपतिक हाथ में है उसका राष्ट्री करन कर दिया गया कोई एरलाइंस है जो निजी सब्सक्राइब इसकों विसेस पीजिए सफस्छान है कि इसको बसारे करक्राइब किसको यही चीज्जों को लागु करने के लिए लिखं़ेजे अब अनुच्षेत 39 है अनुच्षेत 39 इस अनुच्षेत का संबन इस अनुच्षेत का संबन समाजवादी नीतियों से है इस अनुच्छित का संबन समाजवादी नीतियों से है फिर जो निम्लिकित है अब A, B, C, T करके लिखेंगे इस राज को निर्देश है राज को निर्देश है की राज को निर्देश है की देश है की अब दिखिए, अब A, A, A में क्या होगा हम आपको लिखा रहा है, A, सभी नागरिकों को, सभी नागरिकों को, आजीवका के परियाप्त साधनों का दिकार, अब दिखिए, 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 अ ताकि सभी लोगों को लाब हो, बहुतिक संसादों का नया चितफिरां, ताकि सभी लोगों को लाब हो, अपसी उत्पादन के साधन और धन के संकेंद्रां का निशेद। अपसी निशेद।